नमस्कार, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल NEXT9NEWS पर। मेरा नाम है दीपक गुप्ता। आप सभी को बता दें, महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने एक बहुत बड़ा फैसला लिया है। दरअसल यहां पर तमाम अटकलें लग रही थी कैबिनेट विस्तार को लेकर, लेकिन कैबिनेट विस्तार से हटकर उन्होंने एक ऐसा फैसला ले लिया है जहां विपक्षी खेमे जरूर यहां पर दंग होती नजर आ रही है इन सब फैसलों से। आप सभी को बता दें किस तरीके से यहां पर मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने राज्य में रुके हुए मंत्री समूह के विस्तार के मद्देनजर सभी विभागों के सचिवों का निर्णय लेने का अधिकार सौंप दिया है। यानी कि जो कैबिनेट विस्तार नहीं हुआ है, जिसकी वजह से काम रुकते नजर आ रहे हैं, इस बीच उन्होंने ये बात कह दी है कि जो मंत्री समूह के विस्तार के मद्देनजर सभी विभागों के सचिवों को निर्णय लेने का अधिकार सौंप दिया है। मुख्यमंत्री ने यह निर्णय राज्य में मंत्री न होने से किसी भी काम में रुकावट न आए, इसी वजह से लिया है। यानी कैबिनेट विस्तार के बीच जहां शरद पवार, आदित्य ठाकरे बड़ी बड़ी बात कह रहे थे कि यह सरकार गिर जाएगी जब कैबिनेट विस्तार नहीं हो पाएगा, तो ये बातें कही गई। साथ ही साथ मुख्यमंत्री के इस निर्णय के बाद मुख्य सचिव मनु कुमार श्रीवास्तव ने अपील, समीक्षा, आवेदन, पुनर्-, पुनर्निरीक्षण और साथ ही साथ, अ, अंतरिम आदेश पारित करने और साथ ही साथ तत्काल सुनवाई के स-, कह सकते सभी अधिकार यहां पर सचिव को सौंपने का आदेश शनिवार को जारी किया है। यानी कि यहां पर तत्काल सुनवाई यहां पर सभी सचिव कर सकते हैं, यह आदेश जारी है। यह आदेश मंत्री समूह के गठन तक लागू रहने वाला है। मुख्य सचिव ने अपने आदेश में कहा है कि किसी भी विभाग के कामकाज में कोताही नहीं आनी चाहिए। तो ये बहुत बड़ा फैसला है महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे की तरफ से कि सचिवों को उनके कार्यभार सौंप दिए गए हैं, तत्काल सुनवाई वो कर सकते हैं। यानी कि जो काम रुके हुए हैं, जिन कामों को लेकर विपक्ष निशाना साध रहा था, अब उनके पास ज्यादा यहां पर सवाल जवाब नहीं रहेंगे। लेकिन सवाल यह है कि अगर यहां सचिवों को काम सौंपा जा रहा है और दूसरी तरफ यह कहा जा रहा है कि कैबिनेट विस्तार जल्द होगा, तो आखिर अभी तक कोई निर्णय इस पर क्यों नहीं आया है? कैबिनेट विस्तार से हटकर यह अलग फैसला क्यों लिया गया? ये सोचने समझने वाली बात है। बने रहे चैनल के साथ ऐसी और तमाम बड़ी खबरों के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद।